हालो प्रेंट आज का टॉपिक अपना वैकूम चेक है वैकूम कल्कुलेशन वैकूम एक्षिसेंसी बैक परशार तेक है इससे लिएट है अमांट ऑफ एर इंग्रेश से डान एक्षाप्शन जिसका क्या होता है यह सब टॉपिक ऐसे हैं गर्मी की दिनों में क्या था अपना कि अपना कंडेंसर में एक्षण कितना वैकूम बनना चाहिए और जाएक्षण में कितना है इसलिए अपको समझागाएगा वैकूम क्यों प्लड़न है उसके लग क्या कर सकते हैं आप लगता है आपको वीडियो अच्छा लगा इसलिए मेरा चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें एंड शियर करें ठीक है आपको नुमेर को पड़के आपको समझा देता है इने कंडेंसर टेस्ट दा फ्लोइंग अब्जवरेशन वेर दा मेट वैक्यूं 17.1 सेंटीमेटर ऑफ एच जी बारमिटर इदा सेंटी सिक्स पाइंट 3 ॉपेजी मीन अधिआरा हूं 35 डिगूरा थेंटीमेटर जूद्सक्राइशन 35 दिग्री कांटिटेव में अधिय में को लिग वाट कॉलिग वाट चैक वांनितिटी दिया वह है यह अपना basic data दिया एक flowing अपना condenser है जहां पर क्या होता है steam क्या हो रहा है condense हो रहा है जिसका data दिया हुआ है exhaust system का temperature कितना बता रहा है 35 बता रहा है और अपना hotware का temperature कितना है 29 डिगरी तेख है इसमें जो cooling water आ रहा है उसका temperature कितना है 17 डिगरी और उसका output temperature कितना है 32 डिगरी तेख है उसमें अपनों को क्या दिया है CW का cooling water के capacity कितना बताया है वहना flow कितना बताया हुआ है 46,270 kg पर आवर है और अपना condensate जो अपना steam to water convert हो रहा है उसकी quantity बता है 1200 kg पर आवर हमको calculate क्या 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 करना है amount of air present per meter cube of condenser value इसमें क्या पूछ पहला बोला है अपना amount of air एर निकालना है जो अपना condenser में present है जिसका हमाना vacuum क्या होता है इसको इसको calculate करना है the state of steam entering the condenser निकालना है क्योंकि इतनी quantity में रहेगा उसना प्रेजेंट आपना purity of steam है ठीक है और vacuum efficiency आपको यह तीनों बहुत easy calculate हो जाएगा ठीक है बस आपको sum parameter आपको याद होना चाहिए ठीक है इसमें क्या होगा यह अपना के लब योई में 2021 में साहर तक पूछा गया question है इसको बनाया जा रहा है ठीक है ठीक है ठीक है यहां पर क्या है अपना absolute पैसा कैसे कर लोगा करेंगे barometric minus vacuum क्योंकि यहां पर negative इसलिए रखाएगे हो कि अपना vacuum negative होता है ठीक है दोनों को difference कितना आता है 6.3 cm of SG इसको बार में convert करना है तो उपर उनों बार मल्टिवलाइ 760 कर दिंग आपको इस पता है कैसे कॉल्कुलर इसको बार में convert किया जाता है ठीक है पंट 0826 बार आ जाएगा तो absolute pressure हमारे पास आ गया ठीक है तो अंदर जो हमारा क्या होगा partial pressure है इसको टोटल यह partial pressure भी इसको बोल सकते हैं जो अपना system बंदर है ठीक है absolute pressure को जो किसके इसको लेट है का steam pressure plus gas pressure तो gas pressure या अपना air pressure बोल सकते हैं उसको न जो उसमें gas present है एक तो steam के कारण होगा और rest up क्या होगा उसमें gas present होगा वो pressure किसके बराबर होगा absolute pressure बढ़ा होगा according to partial law ठीक है simple data को put up कर दिंगे बट आप यहां पर steam pressure कैसे निकाला है क्योंकि अपना जास system को pressure कितना है पॉइंट जो नी थर्टी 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 फाइब डिग्री तिसनल में steam tables की साब से कैन का लेंगे उसके पोरा value वहां से निकाल देंगे 35 saturation temperature पे जो डाटा दिया होगा वहां पर आप steam table देखेंगे तो steam pressure महां पर 0.056 बार आता है उसको वालूम आता है 25.24 meter to power hour आता है ठीक है अब उसको ठीक है अब इस तरह से उसको डाल दिंग डाटा रखेंगे तो अपने पास महां तो दोनों को difference करने से अपनों how as gas pressure volume या उसना pressure का प्रेशर बोल लों दोनों को difference करने से अपने को फॉइंट 0.026 बार आता है ठीक है फ्रे 55 ऐमाइक से समझ आ गया होका आप प्रेशिस कासे में निकालना हूं थीक है आपको भी ती कालना है वहां पूच्छा कि हमनें पहला क्वेस्टन में अमांट ओप एयर प्रेजेंट तो इसके लिए हम लोग क्या जानते हैं गैस लॉग क्या होता है गैस लॉग में पीवी जोल टू करते हैं रहाएं इसको निकालना बहुत जोली होता है यह क्या करते हैं जिएक्टर या वैकूम पंका यूज करते हैं तेक है कुछ वह अमांटको अपना क्या निकल गया म zones खेल आपना इंसिक्या निकल गया है अप दूसरी मोणको क्या निकालना है उसका nit Clips N省ख्छो को प्रिंदेंस बना में के मडोन में बडाई हो 110 अपना पर यह कितना परसेंट अपना वल वाट कितना परसेंट एक टी न अपना मुँअ परधान लाहने सवार्च कछंपम ओं छॉक्र करने कर फोलות लाफ स्थिल पर 10EC दिए यह हो आप पर निकालना क्या हो स्थिशनव कितना हता Lake 24 2400 13.6 kJ पर कीजी आता है आप हमें से युनिट को ध्यान रखेंगे इस टाइब को question को solve करना है तो न और hot well का temperature कितना है 29 डिग्री है ठीक है 29 डिग्री आपको saturation डेलिए इसलिए उसका heat आपको वहापस से निकाल गींगे किलो कलेरी पर कीजी भी कर सकने है ना इसमें confusion नहीं है ना क्योंकि 29 और hot heat दोने equivalent होता है situation temperature में इसलिए 29 डिग्री 29 को में किलो कलेरी पर कीजी में इसलिए कन्फूजन नहीं होना को भी स्वाल में ठेक है और इसमें काया करना unit किसमें उपर आला किलो जूल पर कीजी में इसलिए इसलिए इसमें किलो जूल पर कीजी में करने के लागा 4.18 अब साय तक एट अपना प्रोक क्यों तो कड़ गया इसलिए आप 29 multiply 4.18 से करेंगे तो कितना आता है 121.4 किलो जूल पर कीजी आ जाएगा इसमें आप formula को पता ही है Hs is equal to Hf plus XHfg ठीक इस्टीम टेपने आलो formula को दिया हुआ है आपको अगर भूल जाता है तो यालो formula याद रखेंगे अगर याद नया भी हो तो आपको याद रखना ही है तब ही आपको स्टीम निकले का फ्रेंगे याद रखन में क्या करेंगे heat balance का formula क्या होता है steam जो heat लाया और अपना cooling water जो heat लेके गया वह दोनों equivalent होगा इसको हमनों balance कर दींगे क्या m is equal to hs minus sw ठीक है और is equal to cooling water flow है cw cpw t0 minus t1 आपको आपको बता दिया है स्टीन डिग्री हाट वेल का temperature हो वह का अनों क्या किया है जू किलो जूल में पर केजी में convert किया है इसलिए 120.4 लिखा हूं है ठीक है आपना cooling water capacity ठीक है वह आपको पता है 46,290 है multiple 4.18 और इसमें क्या है और cooling का और आट कितना है 32 और इनलेट कितना है 70 इसमें अपना एक्स रेक्ष्व कितना आता है 98.98 या 98 परसेंट इसमें इतना प्वैबर स्टीम करने अपना रहेगा इस तरह से हम लोग क्या करें डानेस प्रेक्शन से परसेंट आप पर स्टीम निकाल देंगे ठीक है प्रेंट आको मेंका से कोई डाउट नहीं होगा यहां तक को हम लोग पहले में क्या निकाले एड इंगर्स निकाल लिए डानेस प्रेक्शन निकाल लिए अब अपनों को तीसरा में टॉपिक था अब ना वैक्व पेशेंसी यह बहुत ज़रूरी आपको कितना वैक्व इसेंसी है यह पता होना चाहिए तो इसका आपके लिए एक्शुल वैक्व बाइन डिवाइड बाइड वैक्व आइडियल जो होना चाहिए एक्शुल जो है ठीक है फ्रेंड यहां पस थोड़ा साब लोग को और हम आपको 29 डिग्री ठीक है स्टी माइड टम्राइचर कितना अब तर था कि 35 डिग्री वह पर क्या लेना अपास Woah का टंप्रेचर पर कया निकालना है प्रेशर निकाल लेना है वहां पस आप निकालो कर प्रेशर तो कितना आता है आप 0.04 बार अएगा ठीक है इले स्टीम का प्रेशन निकल गया त्री सेंटीमेटर एजी क्योंकि हम पूरा डाट अपनो एजी दिया हुआ है तो इसमें क्या निकल गया मेरेको तो 29 डिग्री में क्या निकल गया इस्टीम का प्रेशन निकल गया त्री थ्री सेंटीमेटर ऐब अपना यह क्या है यह तो अपना एक्जास इस्टीम है वह बेक्परशर बोसकता हूं वह जनरेट कर रहा है तो आडियो बलाइक हुम कितना हो जायेका टो टेमंट यह 7.3-3 3.6 3 cinema SG ऐब गया है 177 76.3 यह डायर डाटर दिया हुआ है आप लिखा हुआ है बैरोमेटिक प्रेशर ठीक है बैरोमेटिक रीडिंग दिया हुआ है उसे अलों क्या किया है जो 29 डिग्री में अपना बैक पर साथ इतना बैक बनना चाहिए बट उतना नहीं बनता अपनों को वैकूम कितना बना है डाटम कितना दिया है 70.1 प्रेंट में 76.1 लिख दिया हुआ 70.1 है आपको पता चल गया है आपको एक्षाल वैकूम कितना है दिया हुआ है में 70.1 आ रहा है और एक्षाल में कितना बनना चाहिए जो हम लोग निकालना है एसपार कंडेस हाट वर्टमटरी से आप से उसको बैरामेटर में से निकाल मैनेस करने पर इतना बैरामेटर टमटरेस प्रेशर कहां से इनकाल होगा आपको जो वैकूम को उपर हमारा गैस न से निकाल लेंगे दोनों से हमनों क्या करने है आइडिया लोग डिवाइट वे नहीं एक्षाल डिवाइड वाइडियाल कर दिंगे मल्टिप्ला हेंड़ करेंगे तो 95.6 परशेंट अपना आ जाएगा फ्रेंड प्रेंड है कि अपना वैकूम फिंसेंसी है या 96 भी बोल सक होते हैं बट यहां पर देख सकते हैं अपना आइडियाल वैकूम कितना होना था 73.3 एक्षाल बना कितना हो 70.1 दोनों का क्या करेंगे बॉट्टम से डिफ्रेंस निकाल लेंगे एक्षाल उसमें से तो 6.2 cm of Hg यह क्या है लॉसे से जो एक्षाल में और वैकूम क्रेट होन सद्सक्राइन में अपन है आशा है क्यों हँऊ है क्यों हों यहां कि हूंगा है सब से पहले में कहाने करें Cat r present in a name meter q Lake अन्लों में डीकर निकाले नश्राइनीख परаша मैं कितना निकाले इंश फ्रेंद आंटिे टो तो actual vacuum उतना से कैसे create होगा ठीक है इसलिए हम लोग ideal vacuum of now percent of air ingress को भी इसले निकाल सकते हैं Hope आपको वीडियो अच्छा लगो तो like करें, subscribe करें